क्लिक ऑन दा सब्सक्राइब बटन एंड प्रेस ऑन दा बेल आइकन तो वच माई और नुव वीडियोज अब गाइस दिसे उज्जल कुमास सैनी वाचिंग उज्जल कुमास सैनी यूटीव चैनल यह भी क्वेशन कहां से है बैसिकली इंजिनियरिंग मेकैनिक से क्वेशन आ कोशन में डायग्राम भी आपके पास सबकुछ लगवक्त हैं अब हम बात करेंगे कैसे को सॉल्व किया जाए अब दिखिए इस को सॉल्व करने के ला हमें क्या करना पड़ेगा पहले एक्विलिब्रियम कंडिशन कंसीडर करना पड़ेगा उसके जरी हम क्या बोल सकते हैं समेशन और वेक्टर मतलब वाल फोर्सेस इस इकॉल टू जीरू अब ऐसा करते हैं तो हम बोल सकते हैं यहां पर दोनों जो मारे पास क्या है सपूर्ट है और मासलेस सपूर्ट हमने कंसीडर करा हुआ है दोनों सपूर्ट कितना हो जाएगा टीवन प्लस टीटू इस इकॉ क्या है हमारे पास मूमेंट नहीं होगा तो इस केस में क्या करेंगे हमारा एकोईशन लगाएंगे तो क्या आजएगा टीटू मुल्टिपल लेंट हो जाएगा is equal to hundred multiple जो हमारे पास load लग रहा है हाँ पर hundred total load hundred लग रहा है into क्या जाएगा half of the length जाएगा जो हमारे पास तरीका उते concept है उसका use करेंगे तो हम क्या बोलेंगे पहले taking moment about x x के अगर moment लेंगे तो क्या होगा t2 into l upon 2 is equal to hundred into l upon 2 l upon 2 l upon cancel हो गया तो t2 is equal to क्या हो गया hundred newton अगर t200 तो t1 कितना आजाएगा 0 newton तो option देखो t200 newton है t1 0 newton है याने की हमारे पास जो option a है इस case में वो क्या है right answer है so guys this is how we can solve numerical problem related to this cross section or weighing type question and thanks for watching thank you very much and see you soon in my next video tutorial बबबाई